कि जब हम रेजोल्यूशन को बढ़ाते हैं ना तो इमेज का क्वालिटी बढ़ जाता है। क्यों इमेज का क्वालिटी बढ़ता है? क्योंकि जाहिर सी बात है जब हम रेजोल्यूशन को इंक्रीज करते हैं ना तो मेरा क्या इंक्रीज होता है, तो हमारा pixels का क्वांटिटी इंक्रीज होता है। और जब पिक्सल का क्वांटिटी इंक्रीज होगा यानी कि इमेज का क्वालिटी इंक्रीज होगा। लेकिन यहाँ पे मेरा एक सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आ जाता है ना कि हम किसी भी इमेज के क्वालिटी को इंक्रीज नहीं कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, वेलकम आप सभी का आपके अपने YouTube channel make design by Roushan पे। तो ये वीडियो हमारा फोटोशॉप का क्लास नंबर थ्री है। क्लास नंबर टू में मैंने आप लोगों को आर्टबोर्ड तक क्लियर किया था। जिन लोगों ने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो एक बार जाके सबसे पहले उस वीडियो को देखिए, जिससे आपको पूरा फोटोशॉप का कोर्स यानी कि ये जो हम कोर्स लाए हैं फोटोशॉप का, आपको डिटेल तरीके से समझ में आए। तो आज का हमारा टॉपिक है रेजोल्यूशन। तो क्या आप लोगों को पता है कि resolution kya hota hai? आई होप बहुत सारे स्टूडेंट को पता होगा कि resolution kya hota hai एंड बहुत सारे स्टूडेंट्स को अभी भी डाउट रहता है कि आखिर मेरा रेजोल्यूशन होता क्या है। तो इसे सिंपल लैंग्वेज में समझिए कि रेजोल्यूशन हम बोलते हैं इमेज के क्वालिटी को, यानी कि अगर हम रेजोल्यूशन को इंक्रीज कर देते हैं तो हमारा इमेज का क्वालिटी इंक्रीज हो जाता है, और अगर हम रेजोल्यूशन को डिक्रीज कर देते हैं तो हमारा इमेज का क्वालिटी डिक्रीज हो जाता है। आ, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा लिखा हुआ आ रहा है कि रेजोल्यूशन, आप देख सकते हैं यहाँ पे रेजोल्यूशन लिखा हुआ आ रहा है एंड यहाँ पे लिखा हुआ है 300 पिक्सल पर इंच। आ, बहुत सारे स्टूडेंट को आ, ये मीनिंग भी समझ में नहीं आता है कि आखिर ये क्या लिखा हुआ है 300 पिक्सल पर इंच। बहुत आ, बहुतों को कंफ्यूजन होता है कि आखिर ये मेरा है क्या। तो चलिए हम इसे समझते हैं, क्योंकि अगर एक बार ये मीनिंग को हम हम समझ जाएंगे ना तो हमें पूरा क्लियर हो जाएगा कि आखिर resolution kya hota hai एंड रेजोल्यूशन को इंक्रीज एंड डिक्रीज करने से हमारा इमेज पे क्या इफेक्ट पड़ता है। तो चलिए हम सबसे पहले इस मीनिंग को समझते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा लिखा हुआ है रेजोल्यूशन 300 पिक्सल पर इंच। तो जैसा कि आपको मालूम होगा कि ये जो मेरा 300 है ना वो हमारा कोई एक वैल्यू है, यानी एक नंबर है। पिक्सल आपको वर्ड क्लियर नहीं हो रहा होगा एंड पर भी आपको वर्ड क्लियर हो रहा होगा, यानी कि ये जो मेरा स्लैश, ये जो डिवाइड टैब का देख रहे हैं इसे हम पर बोलेंगे, एंड इंच भी आपको क्लियर हो रहा होगा, बट ये पिक्सल वर्ड आपको क्लियर नहीं हो रहा होगा। जरा आप सोचिए ना कि अगर मेरा यहाँ पे लिखा हुआ रहता 300 लीची पर इंच, तो इसका मीनिंग क्या निकलता है? तो इसका यही मीनिंग निकलता है ना कि 300 लीची पर इंच यानी कि एक इंच में 300 लीची। यानी कि जरा आप सोचिए फ्रेंड्स कि यदि हमारा पिक्सल वर्ड क्लियर हो जाएगा ना तो हम ये मीनिंग भी समझ जाएंगे कि आखिर ये रेजोल्यूशन क्या बोल रहा है 300 पिक्सल पर इंच, यानी ये जो यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो मेरा पूरा मीनिंग है ना ये हमें क्लियर हो जाएगा। यानी कि मेरा फुल जो हम अटक जा रहे हैं ना, हम फुल जाके यहाँ पे अटक जा रहे हैं pixels के ऊपर कि आखिर ये मेरा pixels क्या होता है। तो चलिए समझते हैं कि आखिर मेरा pixels होता क्या है। तो pixels कुछ भी नहीं है, pixels हमारा एक स्क्वायर है, यानी कि वन कलर का वन स्क्वायर, उसे हम pixels बोलते हैं। अभी आप लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूजन लग रहा होगा, तो चलिए यहाँ पे हम एक इमेज ओपन करके रखें। चलिए हम इस इमेज के हेल्प से आप लोग को क्लियर करते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं इस इमेज को जूम कर रहा हूँ। अभी आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा कि हम कैसे इमेज को जूम कर रहे हैं। ये सब हम आप लोगों को आने वाले क्लासेस क्लासेस में बहुत डिटेल तरीके से समझाएंगे। फिलहाल आप अभी यहाँ पे वही फोकस कीजिए जो हम आपको दिखाना चाह रहे हैं। आप अभी जूम पे फोकस मत कीजिए, आप अभी फोकस कीजिए pixels के ऊपर। तो देखिए जब हम इमेज को जूम कर रहे हैं ना, तो आपको यहाँ पे कुछ दिखा होगा, दिखा आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक बॉक्स नजर आ रहा होगा। तो ये जो हमारा बॉक्स है ना, यानी कि ये जो आपको स्क्वायर नजर आ रहा है ना, इसी स्क्वायर को हम pixels कहते हैं। इसी स्क्वायर्स को फ्रेंड्स हम पिक्सल कहते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो एक इमेज है ना, बहुत सारा pixels को जब हम मिलाते हैं ना तो हमारा एक इमेज बनता है, यानी कि बहुत सारा pixels मिलके हमारा, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक इमेज तैयार कर रहा है। आप लोग रावण मूवी शायद देखे होंगे, आई होप बहुत सारे आ, मेरे सब्सक्राइबर हैं जो रावण मूवी देखे होंगे। आ, हमारा आ, शाहरुख खान उसमें हीरो है। तो उस रावण मूवी में मैं आप लोगों को बताना ये चाह रहा हूँ ना कि रावण मूवी में जो वो हीरो है ना, यानी कि शाहरुख खान, उसमें जीवन का रोल किया है। तो वो जो शाहरुख खान एंड रावण दोनों हमारा क्या होता है ना कि पिक्सल से मिलके बना हुआ रहता है, यानी कि क्यूब से मिलके बना हुआ रहता है। आई होप आप लोग को समझ में आ रहा होगा। यदि आप लोग को नहीं समझ में आ रहा तो सिंपल आप रावण को भूल जाइए, सिंपल समझिए ना कि यहाँ पे जो मेरा ये बॉक्सेस है ना, इसी बॉक्सेस को यानी इसी pixels को मिला के मेरा एक इमेज बनता है। रावण में भी वही होता है कि मेरा जो हीरो रहता है ना फ्रेंड्स, वो हमारा pixels से यानी कि क्यूब से मिलके बना हुआ रहता है। तो यहाँ पे भी वही है, आप देख सकते हैं कि बहुत सारा डब्बा को जब आपस में मिलाते हैं ना तो हमारा एक इमेज तैयार होता है। यानी कि हम यहाँ पे ये भी तो बोल सकते हैं ना कि लाखों pixels को जब हम मिलाते हैं ना तो हमारा एक इमेज तैयार होता है। या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि लाखों pixels मिलके हमारा एक इमेज तैयार करता है। क्या हम ये बोल सकते हैं ना? बहुत एकदम आसानी से बोल सकते हैं। आप यहाँ पे देखिए ना, सौ पिक्सल से क्या, आप गौर से देखिए तो यहाँ पे सौ pixels को मिलके मेरा एक इमेज बना रहा है क्या, या हजार पिक्सल मिलके मेरा एक इमेज बना रहा है क्या? नहीं, यहाँ पे लाखों pixels मिलके मेरा एक इमेज बना रहा है। यहाँ पे हम करोड़ों नहीं बोल सकते हैं क्योंकि करोड़ों हमारा बहुत बड़ा वैल्यू हो गया है। एंड यहाँ पे हम हजारों भी नहीं बोल सकते फ्रेंड्स क्योंकि हजार हमारा बहुत कम, आ, मतलब कम हो गया। बट यहाँ पे हम लाखों बोल सकते हैं कि लाखों pixels मिलके हमारा एक इमेज तैयार करता है। आई होप आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ रहा होगा। अब लाखों को हम इंटरनेशनल लैंग्वेज में क्या बोलते हैं? आ, तो आप लोग को पता होगा कि लाखों को हम इंटरनेशनल लैंग्वेज में मिलियंस बोलते हैं। यूट्यूब का जमाना है फ्रेंड्स, आप लोग को पता होगा कि लाखों को हम इंटरनेशनल लैंग्वेज में मिलियंस बोलते हैं एंड मिलियंस को हम दूसरे लैंग्वेज में मेगा बोलते हैं। आप जाके नेट पे सर्च कर सकते हैं कि मिलियंस को हम दूसरे लैंग्वेज में मेगा भी बोल सकते हैं। आ, यानी कि देखिए यहाँ पे हम आपको एक सीढ़ी चढ़ा रहे हैं, आप जरा समझिएगा कि हम आपको समझाना क्या चाह रहे हैं। सिंपल देखिए हम ये बोल सकते हैं ना कि लाखों pixels मिलके हमारा एक इमेज तैयार करता है, बेझिझक बोल सकते हैं। आ, तो जब हम ये बोल सकते हैं ना कि लाखों pixels मिलके मेरा एक इमेज तैयार करता है, तो लाखों को हम मिलियंस भी कहते हैं ना, यानी कि हम यहाँ पे ये भी बोल सकते हैं कि मिलियंस pixels मिलके हमारा एक इमेज तैयार करता है।
और मिलियंस को हम दूसरे लैंग्वेज में, में मेगा भी बोल रहे हैं। यानी कि हम यहाँ पे ये भी तो बोल सकते हैं ना कि मेगा pixels मिलके मेरा एक इमेज तैयार करता है। आई होप आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पे देखिए हमारा एक क्वेश्चन भी आता है एंड एक सॉल्यूशन यानी कि उसका आंसर भी आता है। आप लोग में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो आ, आ, फ़ोन लेने के लिए दुकान में जाते होंगे। तो देखिएगा जब आप लोग फ़ोन लेने के लिए दुकान में जाते हैं ना तो आप लोग का सबसे पहला क्वेश्चन रहता है कि हमारा जो कैमरा है ना वो कितना मेगापिक्सल का है। आ, या फिर आप दुकान का बात हटाइए, आप जब कोई एक न्यू फ़ोन लीजिए और उस फ़ोन को जब आप अपने फ्रेंड्स को भी दिखाइएगा ना तो देखिएगा आपका फ्रेंड्स का सबसे पहला क्वेश्चन रहता है ना कि भैया ये कैमरा कितना मेगापिक्सल का है। बट किसी को पता ही नहीं रहता है कि मेगापिक्सल क्या होता है। बस सभी को ये पता है ना कि जितना ज़्यादा होगा आ, मेरा इमेज उतना अच्छा आएगा। बट क्यों ज़्यादा होगा, क्या होता है इससे, ये किसी को पता नहीं है। आ, सिर्फ सब जानते हैं कि नहीं जितना ज़्यादा मेगापिक्सल कैमरा का क्वालिटी उतना अच्छा। तो क्या आप लोग को पता चल रहा है कि आखिर मेगापिक्सल मेरा क्या होता है? तो समझिएगा हम आप लोग को क्या समझाना चाह रहे हैं। तो समझ लीजिए फ्रेंड्स कि हम एक फ़ोन लिए हैं और हमारा जो फ़ोन का कैमरा है ना वो दो मेगापिक्सल का है। हम क्या बोलें कि हम एक फ़ोन लिए और हमारा जो फ़ोन का कैमरा है ना वो दो मेगापिक्सल का है। इससे क्या जाहिर हो रहा है? इससे ये जाहिर हो रहा है ना कि जब हम अपने फ़ोन से फ़ोटो को कैप्चर करेंगे ना तो हमारा जो फ़ोटो आएगा ना तो उस फोटो में ये जो डब्बा है ना इसका ये कितना डब्बा रहेगा, तो दो मेगापिक्सल इक्वल टू दो million and one million equal to दस लाख यानी ten lakh and two million equal to twenty lakh. यानी कि दो मेगापिक्सल के कैमरा से जब हम फोटो क्लिक करते हैं ना तो उसमें ये जो मेरा डब्बा है ना यानी ये जो बॉक्सेस है ना वो हमारा बीस लाख डब्बा रहता है, यानी कि ट्वेंटी लाख डब्बा उसमें मौजूद रहता है। आई होप आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो अब अब आप लोग जरा बताइए कि यदि मेरा तीन मेगापिक्सल का कैमरा है तो उसमें कितना डब्बा रहेगा? तो तीन मेगापिक्सल के कैमरा में ये जो मेरा डब्बा है ना वो तीस लाख डब्बा रहेगा। चार मेगापिक्सल में चालीस लाख, दस मेगापिक्सल में एक करोड़, पचास मेगापिक्सल में पांच करोड़। यानी कि अगर हम पचास मेगापिक्सल के कैमरा से अगर फोटो क्लिक करते हैं ना तो हमारा ये जो डब्बा का क्वांटिटी है ना यानी कि हमारा इमेज में ये टोटल कितना डब्बा रहेगा, तो इमेज में हमारा टोटल फाइव करोड़ डब्बा रहेगा। नाउ फ्रेंड्स अब एक इमेज में जितना ज़्यादा ये डब्बा रहेगा ना इमेज का क्वालिटी उतना अच्छा रहेगा। यानी कि इमेज में जितना ज़्यादा ये डब्बा यानी जितना ज़्यादा ये पिक्सल, इमेज का क्वालिटी उतना अच्छा। इसलिए देखिए अब मेगापिक्सल बढ़ रहा है, कम हो रहा है क्या? पहले आता था दो मेगापिक्सल, एक मेगापिक्सल, अब आ रहा है कहाँ चौंसठ मेगापिक्सल, एक सौ अट्ठाईस मेगापिक्सल। मेगापिक्सल बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा है। तो मेगापिक्सल बढ़ रहा है तो क्या बढ़ रहा है? मेरा pixels का क्वांटिटी बढ़ रहा है, बढ़ रहा है ना, मेरा pixels का क्या बढ़ रहा है, क्वांटिटी बढ़ रहा है। तो जाहिर सी बात है जब मेरा पिक्सल का क्वांटिटी बढ़ेगा तो मेरा इमेज का क्वालिटी बढ़ेगा। तो आई होप आपको रेजोल्यूशन यानी कि जो मेगापिक्सल है ना ये समझ में आ रहा होगा। तो अब समझते हैं कि रेजोल्यूशन होता क्या है। तो देखिए ना जब हम फाइल में जाके न्यू के ऊपर क्लिक कर रहे हैं ना तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल जब हम प्रिंट लिए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ आ रहा है थ्री हंड्रेड पिक्सल पर इंच। तो चलिए ना यहाँ पे हम एक सिलेक्शन बना लेते हैं एक इंच का। तो एक हम चलिए मान लेते हैं कि ये जो मेरा सिलेक्शन है ना, यानी कि ये जो हम एक मतलब एरिया कवर किए ना, ये हमारा एक इंच का एरिया है। तो इस एक इंच में टोटल कितना डब्बा होगा, यानी कि ये जो आपको डब्बा नजर आ रहा है ना, ये टोटल कितना डब्बा है, तो ये हमारा टोटल 300 डब्बा है। तो इसी चीज को हम बोल देते हैं रेजोल्यूशन। इसी चीज को हम क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, तो इसी चीज को हम बोलते हैं रेजोल्यूशन। आई होप आपको रेजोल्यूशन समझ में आ रहा होगा। तो आप जरा समझिए कि यदि हम रेजोल्यूशन बढ़ाते हैं, यानी कि हम फाइल में जाके न्यू के ऊपर हम क्लिक करें, यहाँ पे जो मेरा रेजोल्यूशन है ना 300 की जगह यहाँ पे हम कर देते हैं 400, यानी कि 400 पिक्सल पर इंच। हम रेजोल्यूशन क्या कर दिए 400 पिक्सल पर इंच। तो जरा आप समझिए कि जब हम 400 पिक्सल पर इंच किए ना, तो ये सिर्फ एक इंच में बढ़ेगा क्या? नहीं, ये हमारा ओवरऑल इमेज पे इफेक्ट करेगा, यानी कि ओवरऑल इमेज में हर जगह मेरा, हर इंच में मेरा थ्री हंड्रेड की जगह 400 पिक्सल हो जाएगा। तो आप जरा समझिए, अगर हम रेजोल्यूशन को बढ़ा रहे हैं तो मेरा क्या बढ़ रहा है, तो यदि हम रेजोल्यूशन को बढ़ा रहे हैं ना, तो हमारा ये जो pixels है ना, इसका क्वांटिटी बढ़ रहा है। रेजोल्यूशन बढ़ाने से क्या हो रहा है, मेरा pixels का क्वांटिटी बढ़ रहा है। और जाहिर सी बात है, जब मेरा पिक्सल का क्वांटिटी बढ़ेगा ना, तो मेरा इमेज का क्वालिटी भी तो बढ़ेगा ना। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जब रेजोल्यूशन को इंक्रीज करते हैं ना, या फिर रेजोल्यूशन को जब हम डिक्रीज करते हैं ना, तो हमारा इमेज का क्वालिटी इंक्रीज या फिर डिक्रीज होता है। आई होप आप लोग को रेजोल्यूशन क्लियर हो रहा होगा। ना फ्रेंड्स, अब मेरा यहाँ पे आप लोगों से एक क्वेश्चन है कि क्या आप लोग बता सकते हैं कि ये जो मेरा इमेज है ना, वो कितना मेगापिक्सल के कैमरा से खींचा गया है? हाँ, जरा आप लोग सोचिए, आप लोग क्या बता सकते हैं कि ये इमेज कितना मेगापिक्सल के कैमरा से खींचा गया है? हाँ, तुक्का नहीं मारना है। हाँ, यदि आप तुक्का मारिएगा तो तुक्का मारने वाला तो बहुत कोई बोल देगा कि 10 मेगापिक्सल, 5 मेगापिक्सल, 7 मेगापिक्सल। तो हमें तुक्का नहीं मारना है, हमें एक्यूरेट बताना है कि ये जो मेरा इमेज है ना, वो कितना मेगापिक्सल के कैमरा से खींचा गया है। तो चलिए हम निकालते हैं कि आखिर ये जो मेरा इमेज है ना, कितना मेगापिक्सल के कैमरा से खींचा गया है। तो आप जरा समझिए कि आपको ये जो एक इमेज नजर आ रहा है ना, दरअसल आपको ये क्या नजर आ रहा है, तो ये हमें एक रेक्टेंगल नजर आ रहा है। आई होप आप लोग को समझ में आ रहा होगा हम क्या समझाना चाह रहे हैं कि ये हमारा क्या है, ये हमारा एक रेक्टेंगल है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे नीचे जब हम यहाँ पे क्लिक करके होल्ड कर रहे हैं ना, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको विड्थ एंड हाइट नजर आ रहा होगा। यदि आपको यहाँ पे नजर नहीं आया ना, तो आप इमेज में जाइए एंड इमेज साइज में जाइए। आपको यहाँ पे भी, यहाँ से हम यूनिट यानी कि यूनिट चेंज कर दे रहे हैं, पिक्सल हम चेंज पिक्सल रख ले रहे हैं। तो यहाँ पे भी आपको देखिए नजर आ रहा होगा विड्थ एंड हाइट, आप यहाँ पे भी देख सकते हैं या फिर आप यहाँ पे भी देख सकते हैं। फर्स्ट वैल्यू जो मेरा नजर आ रहा है ना, वो मेरा ऊपर में ये रहा मेरा विड्थ एंड ये मेरा रहा हाइट, यानी कि विड्थ मेरा कितना है उन्नीस सौ बीस, यानी कि हम एवरेज मार लेते हैं नाइनटीन हंड्रेड मेरा क्या है विड्थ है एंड थर्टीन हंड्रेड हमारा क्या है हाइट है, यानी कि 1900 विड्थ हो गया, 1300 मेरा क्या हो गया, हाइट हो गया। और ये आपको क्या नजर आ रहा है, तो ये आपको नजर आ रहा होगा एक रेक्टेंगल। तो यदि आप याद कीजिए नाइनटीन्थ क्लास में आप लोग पढ़े होंगे कि यदि हमारा रेक्टेंगल का एरिया निकालना हो ना तो हम क्या करते हैं, तो हम एल इंटू बी करते हैं, यानी कि अगर विड्थ और हाइट को अगर हम मल्टीप्लाई कर देंगे ना तो हमें इसका एरिया निकल जाएगा। यानी कि मेरा विड्थ में अभी नाइनटीन हंड्रेड पिक्सल है एंड हाइट में हमारा कितना पिक्सल है, आ, तो हाइट में हमारा थर्टीन हंड्रेड पिक्सल है। तो जब नाइनटीन हंड्रेड और थर्टीन हंड्रेड को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे ना तो हमें ये पता चल जाएगा कि इस इमेज में हमारा टोटल कितना पिक्सल मौजूद है, यानी इस इमेज में पिक्सल का क्वांटिटी हमें पता चल जाएगा, इस इमेज का जो पिक्सल का क्वांटिटी है वो हमें पता चल जाएगा। अब जो भी वैल्यू मेरा निकलेगा ना, जब हम उसको टेन लाख से डिवाइड कर देंगे तो ये पता चल जाएगा ना कि ये इमेज हमारा कितना मेगापिक्सल के कैमरा से खींचा गया है। अब आप लोग के माइंड में आ रहा होगा कि टेन लाख से ही क्यों डिवाइड किए, तो अभी आप लोग को बताए थे ना कि one megapixel equal to one million और one million equal to ten lakh, तो इसीलिए यहाँ पे हम दस लाख से डिवाइड किए हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, जब आप इसका ब्रीथ एंड हाइट को कैलकुलेट कीजिएगा ना तो जो भी वैल्यू आए और उसको जब आप दस लाख से डिवाइड कर दीजिएगा ना तो आपको ये पता चल जाएगा कि ये जो मेरा इमेज है ना वो कितना मेगापिक्सल के कैमरा से खींचा गया है। नाउ फ्रेंड्स, अब जब आप इसका मेगापिक्सल को निकाल लीजिएगा ना तो अब आपके माइंड में एक डाउट आ रहा होगा। हाँ, मेरा डाउट ये है ना कि मान लेते हैं कि जब हम इसका मेगापिक्सल कैलकुलेट करके निकालें ना तो एक एवरेज मान लीजिए ना कि ये जो मेरा मेगापिक्सल आएगा, मान लेते हैं कि वो मेरा 10 मेगापिक्सल आया। तो यहाँ पे मेरा कंफ्यूजन ये आ गया ना कि अब 10 मेगापिक्सल का मान लेते हैं मेरा कोई फ़ोन है, यानी कि मेरा जो फ़ोन का कैमरा है ना वो 10 मेगापिक्सल का है। तो आप जब उस 10 मेगापिक्सल का या 10 का बात हटा दीजिए, आपका फ़ोन मान लेते हैं ना कि चौंसठ मेगापिक्सल का है, यानी कि आपका फ़ोन का जो कैमरा है ना वो चौंसठ मेगापिक्सल का है। हम गारंटी देते हैं फ्रेंड्स कि जब आप चौंसठ मेगापिक्सल के फ़ोन से फ़ोटो क्लिक कीजिएगा ना तो आपका फ़ोटो कभी भी ऐसा नहीं आएगा। तो अब यहाँ पे कंफ्यूजन आ रहा है ना कि डीएसएलआर का 10 मेगापिक्सल से जब हम क्लिक कर रहे हैं ना तो फोटो इतना अच्छा आ रहा है, एंड फोन का आप चौंसठ मेगापिक्सल से भी क्लिक कीजिएगा ना फिर भी आपका फोटो क्वालिटी यानी इमेज का क्वालिटी ऐसा नहीं आएगा। तो अब यहाँ पे कंफ्यूजन आ गया कि मेगापिक्सल तो सेम है, तो फिर आखिर इतना बड़ा मेरा डिफरेंस क्यों आ रहा है। तो इसे सिंपल समझिए कि जब हम फ़ोन के कैमरा से जब हम फ़ोटो क्लिक करते हैं ना तो सिंपल समझिए फ्रेंड्स कि आप जब कोई फ़ोन खरीद रहे हैं ना, मान लेते हैं कि आपका फ़ोन पचास हज़ार का है, तो उस वो जो मेरा फ़ोन जो पचास हज़ार का है ना उसमें कैमरा का रेट मेरा पचास हज़ार का नहीं है, वो मेरा कैमरा कम का है। यानी कि कैमरा मान लेते हैं ना कि वो आपको दस हज़ार का ही दे रहा है, पचास हज़ार आपको फ़ोन फ़ोन का वो जो फीचर्स है ना उसमें लग रहा है, जैसे कि आपका लुक हो गया, ब्रांड हो गया, डिस्प्ले हो गया, ये सब में आपका पैसा जा रहा है। आपका कैमरा में पैसा जा रहा है मात्र दस हज़ार, यानी कि टेन थाउजेंड रुपीज़ ही आपका कैमरा में जा रहा है। बट अगर हम कोई डीएसएलआर लेते हैं ना तो डीएसएलआर में अगर हम पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं, यानी कि डीएसएलआर में जब हम फिफ्टी थाउजेंड इन्वेस्ट करते हैं तो वो पूरा का पूरा फिफ्टी थाउजेंड मेरा कैमरा में जाता है। तो जाहिर सी बात है दस हज़ार वाला कैमरा का क्वालिटी मेरा अच्छा रहेगा या पचास हज़ार वाला कैमरा का क्वालिटी मेरा अच्छा रहेगा? पचास हज़ार वाला ही रहेगा ना। तो वहाँ पे होता क्या है ना, तो अगर हम फ़ोन से फ़ोटो क्लिक करते हैं ना, तो मान लेते हैं कि हम कोई फ़ोटो क्लिक कर रहे हैं और नेचर में हमारा उसका जो कलर है ना वो ये वाला कलर मौजूद है, या फिर मान लेते हैं ना कि ये वाला कलर मौजूद है। तो जब फ़ोन से हम कोई फ़ोटो क्लिक करते हैं ना, यानी कि फ़ोन के कैमरे से जब हम फ़ोटो क्लिक करते हैं ना, तो वो इस कलर को कैप्चर करता है, यानी कि एक्यूरेट कलर को pixels तो आ जाता है, pixels का क्वांटिटी तो वहाँ पे आ जाता है, लेकिन जो pixels का जो मेरा कल, अ, मतलब कलर जो वो कैप्चर करता है ना, वो मेरा ये कलर कैप्चर करता है, ये कलर वो कैप्चर नहीं कर पाता है। लेकिन वहीं अगर हम डीएसएलआर से क्लिक करते हैं ना, तो वो ये नहीं लेकिन ये कलर जरूर कैप्चर कर लेता है, यानी कि वो काफ़ी हद तक नेचर में जो कलर मौजूद रहता है ना उसको वो कैप्चर कर लेता है। तो आप जरा समझिए, मेरा pixels का क्वांटिटी बहुत है, जिसके मान लेते हैं ना कि पिक्सल मेरा, अ, डीएसएलआर में मेरा पिक्सल 10 ही है, यानी कि डीएसएलआर के फोटो में मेरा 10 ही pixels है, एंड फोन के, आ, मेरा इमेज में यानी कि फ़ोन के फोटो में मेरा 100 पिक्सल है, बट किसी भी पिक्सल का कलर सही है ही नहीं, यानी कि फ़ोन से जब हम ले रहे हैं ना तो pixels का ही कलर सही नहीं आ रहा था, तो क्वांटिटी बढ़ जाने से मेरा क्वालिटी थोड़ी बढ़ जाएगा। जाहिर सी बात है पिक्सल का कलर सही आएगा तभी ना मेरा क्वालिटी अच्छा होगा। लेकिन डीएसएलआर में अगर मेरा 10 ही पिक्सल है ना, तो उस 10 ही पिक्सल का जो मेरा कलर है ना वो एक्यूरेट आ रहा है, जिसके कारण डीएसएलआर से जब हम फोटो क्लिक करते हैं तो वो लाख गुना बेटर रहता है मेरा फ़ोन के मोबाइल से। आ, तो यहाँ पे आप, आपको समझ में आ रहा होगा कि मेरा, आ, पिक्सल का क्वांटिटी इंक्रीज हो जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, आ, आपका, आ, कैमरा पे भी इफेक्ट पड़ता है कि आप किस कैमरे से फोटो को क्लिक कर रहे हैं। तो आई होप फ्रेंड्स कि आपको यहाँ तक क्लियर हो रहा होगा। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। नाउ फ्रेंड्स, अब मैंने अभी आप लोगों को बताया कि जब हम रेजोल्यूशन को बढ़ाते हैं ना तो इमेज का क्वालिटी बढ़ जाता है। क्यों इमेज का क्वालिटी बढ़ता है? क्योंकि जाहिर सी बात है जब हम रेजोल्यूशन को इंक्रीज करते हैं ना तो मेरा क्या इंक्रीज होता है, तो हमारा pixels का क्वांटिटी इंक्रीज होता है, और जब पिक्सल का क्वांटिटी इंक्रीज होगा यानी कि इमेज का क्वालिटी इंक्रीज होगा। लेकिन यहाँ पे मेरा एक सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आ जाता है ना कि हम किसी भी इमेज के क्वालिटी को इंक्रीज नहीं कर सकते हैं। हाँ, आप लोग के, आप लोग को थोड़ा सा कंफ्यूजन लग रहा होगा, बट फिर से समझिए फ्रेंड्स, अभी आप लोग को मैंने बताया ना कि रेजोल्यूशन बढ़ाने से क्या होता है, मेरा इमेज का क्वालिटी बढ़ता है। क्यों क्वालिटी बढ़ता है? क्योंकि जब हम रेजोल्यूशन को इंक्रीज करते हैं ना तो मेरा pixels का क्वांटिटी इंक्रीज होता है, और जब pixels का क्वांटिटी इंक्रीज होता है ना तो मेरा इमेज का क्वालिटी इंक्रीज होता है। अभी मैंने आप लोगों को ये बताया, लेकिन हम किसी भी इमेज के क्वालिटी को इंक्रीज नहीं कर सकते हैं। फोटोशॉप में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा दिया हुआ है रेजोल्यूशन, आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं, लेकिन अगर आप रेजोल्यूशन बढ़ा भी दीजिएगा ना फिर भी आपका इमेज का क्वालिटी में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अभी आप लोग के माइंड में आ रहा होगा कि सर अभी आपने बताया ना कि जब हम रेजोल्यूशन को बढ़ाते हैं तो हमारा इमेज का क्वालिटी बढ़ जाता है, फिर आप बता रहे हैं कि हम मतलब किसी भी इमेज के क्वालिटी को इंक्रीज कर ही नहीं सकते हैं, तो ऐसा क्यों?
तो सिंपल समझिए फ्रेंड्स कि रियल बात है कि किसी भी इमेज के क्वालिटी को हम इंक्रीज नहीं कर सकते हैं। आप अभी जाके फ्रेंड्स जाके यूट्यूब पे सर्च कीजिए कि how to increase low quality photo in high quality. तो देखिएगा बहुत सारा यूट्यूबर्स क्या है ना कि अपना डाल के रखा हुआ है कि पूरा ब्लरी ब्लरी आपका थंबनेल लगा के रखेगा और उसको एचडी क्वालिटी में वो कन्वर्ट करने का मतलब थंबनेल में बताएगा। बट जब आप क्लिक कीजिएगा ना तो देखिएगा उसका इमेज पहले से ही सुधरा हुआ रहता है, यानी कि वो सब सब झोल मारता है। ऐसा कुछ भी नहीं है, हम लो क्वालिटी की इमेज को कभी भी हाई क्वालिटी में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। अगर ऐसा होता ना तो आज जो मूवी बन रहा है या फिर वेडिंग का जो भी काम हो रहा है ना, आज आज सारा काम मेरा फ़ोन से होता है, डीएसएलआर से मेरा काम नहीं होता। तो ये जो अभी हम बताए ना कि रेजोल्यूशन बढ़ाने से मेरा इमेज का क्वालिटी बढ़ जाता है, ये सच है। रेजोल्यूशन जितना ज़्यादा रहेगा ना इमेज का क्वालिटी उतना अच्छा रहेगा, लेकिन ये मेरा इमेज खींचते समय डिपेंड करता है, ना कि खींचने के बाद। यानी कि जब आप फोटो को क्लिक कीजिएगा ना तो ये बात मेरा तब लागू होता है, ना कि फोटो को खींचने के बाद आप रेजोल्यूशन बढ़ाइएगा और सोचिएगा कि हमारा इमेज का क्वालिटी बढ़ जाएगा तो बढ़ जाएगा, ऐसा नहीं है। यानी कि ये बात हमारा फोटो कैप्चर करते समय लागू होता है, ना कि कैप्चर करने के बाद। तो अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि जब हम रेजोल्यूशन बढ़ा देते हैं तो आखिर होता क्या है, क्वालिटी क्यों नहीं बढ़ता है। तो इसे सिंपल लैंग्वेज में समझिए कि जब हम रेजोल्यूशन को बढ़ाते हैं ना, तो अभी देखिए मेरा रेजोल्यूशन क्या है, अभी मेरा यहाँ पे रेजोल्यूशन मान लेते हैं ना कि मेरा 72 पिक्सल पर इंच, यानी कि एक इंच में 72 पिक्सल मेरा मौजूद है। यानी कि मान लेते हैं ना कि मेरा एक सिलेक्शन है जो मेरा एक इंच का है और इसमें भी कितना पिक्सल मौजूद है, 72 पिक्सल है। तो अब जब यहाँ पे हम 72 के जगह यानी कि इमेज में जाके, इमेज साइज में जाके जब हम 72 के जगह अगर हम यहाँ पे 1000 कर देंगे ना या फिर 300 कर देंगे ना, तो होता क्या है ना कि इसका ये जो pixels है ना, यही pixels आपस में डिवाइड हो जाता है। यानी कि यहाँ पे आपको एक पिक्सल अभी नजर आ रहा होगा, एक्चुअल में हो गया क्या ना कि जब हम रेजोल्यूशन बढ़ाएंगे ना तो यही pixels आपस में डिवाइड हो जाता है। तो आप जरा बताइए कि ये पिक्सल अगर डिवाइड हो जाए तो आप जब इसको दूर से देखिएगा, दूर से तो आपको वही नजर आएगा ना, एक ही पिक्सल नजर आएगा ना, तो पिक्सल का क्वांटिटी तो इंक्रीज हो जाएगा लेकिन इमेज के क्वालिटी में आपका कोई फर्क नहीं आएगा। इस बात को आप ध्यान से समझ लीजिए। आप सोच रहे होंगे कि बहुत सारे दिखेगा ना यूट्यूबर्स अपना वीडियो अपलोड करके रखा हुआ है कि रेजोल्यूशन इंक्रीज कीजिए क्वालिटी इंक्रीज हो जाएगा, लेकिन वो सब सब झोल मारता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। कभी भी हम इमेज का क्वालिटी को इंक्रीज नहीं कर सकते। देखिए इमेज को, काला इमेज को गोरा कर देना, एक्सपोजर को थोड़ा सा इंक्रीज कर देना, तो ये मेरा क्वालिटी नहीं है, ये मेरा उसका इफेक्ट है। यानी कि थोड़ा सा फोटो को हम सुधार रहे हैं, क्वालिटी में हम चेंजिंग नहीं ला रहे हैं, वो मेरा एक इफेक्ट है, क्वालिटी नहीं है। क्वालिटी मेरा एक अलग बात हो गया। क्वालिटी यानी कि पूरा ब्लरी इमेज है आपको और उसको आपको पूरा एचडी में कन्वर्ट कर दिए, यानी कि आपका इमेज देखने में पूरा ब्लर है और आप इसको वन क्लिक कीजिए और वो आपका डीएसएलआर का इमेज में कन्वर्ट हो जाएगा। ये देखिएगा कभी पॉसिबल नहीं है।
आपका जब रेजोल्यूशन बढ़ाइएगा तो कुछ भी नहीं होता है, पिक्सल का क्वांटिटी बढ़ जाता है। तो जब पिक्सल का क्वांटिटी बढ़ जाएगा तो इमेज पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो कुछ भी नहीं, मेरा इमेज का साइज बढ़ जाएगा। यानी कि मान लेते हैं कि हमारा एक एम बी का इमेज है ना, तो जब हम रेजोल्यूशन बढ़ाते हैं तो हमारा जो इमेज है ना वो दस एम बी का हो जाएगा या फिर बीस एम बी का हो जाएगा। तो सिंपल इमेज का मतलब ये जो रेजोल्यूशन है ना वो इमेज खींचते समय डिपेंड करता है, ना कि खींचने के बाद। खींचने के बाद जब हम इसके रेजोल्यूशन को इंक्रीज करेंगे तो इमेज का साइज इंक्रीज हो जाएगा, ना कि इमेज का क्वालिटी इंक्रीज होगा। तो आई होप फ्रेंड्स कि आपको रेजोल्यूशन क्लियर हो गया होगा। तो यदि आपको डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं या फिर आप मुझे कमेंट बॉक्स में comment कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं इतना ही रहने देता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स हम पढ़ेंगे कलर मोड एंड बीट के बारे में। आ, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।